हेलो दोस्तों, मैं उदय डागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों 3000 प्रश्नों की सीरीज को आगे बढ़ाएंगे। अब तक हमने 13 वीडियो डाल दी हैं, ये हमारी चौदहवीं वीडियो है। अगर किसी भाई ने वो वीडियो हमारी नहीं देखी है तो एक बार ज़रूर चेकआउट कर लें, क्योंकि हम केवल वही प्रश्न कंप्लीट करा रहे हैं जो लास्ट एग्जाम में पूछे गए हैं Hssc के द्वारा, या फिर कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, तो आपके लिए यहाँ से बेनिफिट है। और आपको इस चैनल पर प्ले लिस्ट मिल जाएगी अलग से, Hssc एग्जाम 2015 से 2021 के नाम से हमने वो सीरीज बनाई है, प्ले लिस्ट बनाई है, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। आपका कोई भी कैसा भी प्रश्न है हरियाणा_GK से संबंधित, वो सारे हम कंप्लीट कराएंगे जितने भी आज तक एग्जाम में पूछे गए हैं। तो पहला प्रश्न आपके सामने है और ये जो सीरीज है बिल्कुल ऑफिशियल जो आंसर की जारी की जाती है Hssc के द्वारा, उसी के अकॉर्डिंग हम आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं। तो पहला प्रश्न आपके सामने है, हरियाणा लोक मान्यताओं के अनुसार गोगा पीर किसके रक्षक माने जाते हैं? तो इस प्रश्न पर काफ़ी विवाद हुआ। कुछ साथी ये बोलते हैं कि सर इसका आंसर गाय रहेगा, लेकिन Hssc ने जो ऑफिशियल आंसर की जारी की है उसमें इसका जो राइट आंसर माना गया है सर्प माना गया है, यानी कि डी बिल्कुल सही माना है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा डी बिल्कुल सही आंसर रहेगा। और ये जो आपका एग्जाम हम क्लियर कर रहे हैं इस वीडियो में, जुलाई में एग्जाम हुआ है वो हम कंप्लीट कर रहे हैं, यानी कि जुलाई 2021 में जो हाल ही में एग्जाम हुआ है वो हम कंप्लीट कर रहे हैं इस वीडियो में। तो प्रश्न नंबर दो आपके सामने है, होली अवार्ड डैश द्वारा दिया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा हरियाणा उर्दू अकादमी। क्या रहेगा? हरियाणा उर्दू अकादमी रहेगा। और हरियाणा उर्दू अकेडमी की जो स्थापना है इसकी 22 दिसंबर 1985 को स्थापना की गई है। तो ये भी प्रश्न यहाँ से बन सकता है। और इसकी जो प्रमुख पत्रिका है जमुना तट, इसकी एक प्रमुख पत्रिका है। तो नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं साथ के साथ, हरियाणा में डैश की स्थापना बाबर द्वारा हिंदुस्तान के सिंहासन को विभाजित करने की याद में थी, जब उन्होंने जब उसने 1526 में इब्राहिम लोदी को हराया था। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही आंसर रहेगा काबुली बाग, यानी कि बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। डैश को रागनी और सांग हरियाणवी संगीत विधाओं के लिए सूर्य कवि सम्मान दिया गया, तो मतलब कि इसे सूर्य कवि के नाम से जानते हैं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा पंडित लक्ष्मीचंद रहेगा। और इसे सूफी दर्शन की मीरा भी कहते हैं। और इनका संबंध सोनीपत से है भाई, इनका संबंध कहाँ से है? सोनीपत से है। तो ये भी आपको ध्यान रखना अच्छे से, ये भी प्रश्न यहाँ से बन सकता है। महमूद गजनवी ने थानेश्वर पर कब आक्रमण किया? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बिल्कुल बहुत ही अच्छा प्रश्न हम कह सकते हैं 1014 ईस्वी। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और जब इसने थानेश्वर पर आक्रमण किया था तो ये अपने साथ में भगवान चक्कर स्वामी की मूर्ति चुरा कर ले गए थे, यानी कि जो भगवान चक्कर स्वामी है उनका संबंध भगवान विष्णु से है, तो मतलब उस मूर्ति का संबंध है, यानी कि जो भगवान चक्कर स्वामी भी हम कह सकते हैं या विष्णु भगवान भी हम कह सकते हैं। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर छह आपके सामने है, शेख चिल्ली का मकबरा हरियाणा के डैश में है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा थानेसर में है भाई, कहाँ पर है? थानेसर में है। और ये जो शेख चिल्ली का मकबरा है ये लाल बलुआ पत्थरों से बना हुआ है और ये जो शेख चिल्ली हैं शाहजहाँ के धार्मिक गुरु थे और उन्नीस सौ अट्ठावन में इसे यानी कि एक संरक्षित इमारत घोषित कर दिया गया था। और इनके कुछ दिन बाद यानी जो शेख तैयब का मकबरा है जो कि आपका कैथल में है, उसे भी उन्नीस सौ चौंसठ में यानी कि राष्ट्रीय संरक्षित इमारत घोषित कर दिया गया है। तो ये भी आपको याद रखना अच्छे से। तो ये प्रश्न फिर से रिपीट हो सकते हैं क्योंकि अच्छे लेवल के जो प्रश्न होते हैं वो बार बार रिपीट होते हैं। हरियाणा में मानसून के दौरान सावन महीने में चमकीली चांदनी रात तृतीया को मनाने वाला त्यौहार कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा तीज है भाई। कौन सा रहेगा? तीज, बिल्कुल इसका राइट आंसर माना गया है Hssc के द्वारा। तो प्रश्न नंबर एट देखते हैं, आपके सामने है। गुरुग्राम जिले का नाम किसके नाम से जुड़ा हुआ है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा द्रोणाचार्य। किसके नाम से जुड़ा हुआ है? द्रोणाचार्य के नाम से मतलब कि जुड़ा हुआ है। और यहीं पर एक शीतला माता मंदिर है। कौन सा है? शीतला माता मंदिर है, जिसे मसानी माता के नाम से भी जानते हैं, चेचक की देवी के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इस मंदिर को हरियाणा सरकार ने अपने अंडर ले लिया, यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे से अपने अंडर यानी कि सरकार के अंडर है भाई ये जो भी मंदिर है आपका। तो ये भी आपको ध्यान देना है, ऐसे प्रश्न रिपीट हो सकते हैं, अच्छे लेवल के जो प्रश्न होते हैं एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। प्रश्न नंबर नौ आपके सामने है, आम के बाग होना निम्नलिखित में से हरियाणा किस नगर के साथ अपना नाम जोड़ना है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा यानी कि आम जो सबसे अधिक है वो कहाँ पर होते हैं हरियाणा में? तो अंबाला बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। जबकि आमों का मेला हरियाणा में कहाँ पर लगता है? पिंजौर पंचकुला में लगता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये भी एक अच्छे लेवल का प्रश्न हम कह सकते हैं। चंडीगढ़ में रॉक गार्डन की स्थापना किसके द्वारा की गई? ये प्रश्न फिर से रिपीट हुआ है। तो इसका जो राइट आंसर है जो Hssc के द्वारा माना गया है नेक चंद सैनी है। भाई कौन है? नेक चंद सैनी है। तो यानी कि हम आपको एक और बात बोल रहे हैं इस वीडियो में, Hssc के द्वारा कोई भी एग्जाम लिया जाता है हरियाणा का और कोई भी भर्ती है कैसे भी, चंडीगढ़ से, कुरुक्षेत्र से, ये दो ऐसे ज़िले हैं और एक तीसरा आपका यमुनानगर है, यानी कि लगभग इन तीन जिलों से काफ़ी प्रश्न बनते हैं। तो भाई अच्छे से पढ़कर जाएं, इन पर थोड़ा सा फोकस करें क्योंकि यहाँ से प्रश्न ज़्यादा बनते हैं। और दोस्तों अगर आपको एक हज़ार प्रश्न चाहिए हरियाणा_GK के अच्छे लेवल के, हाई लेवल के जो एग्जाम में प्रश्न बनते हैं और आप दूसरे से आगे भी निकल सकते हैं, तो आप हमें इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। केवल आपको उनचास रुपये पे करना है और साथ के साथ दो हज़ार बीस इक्कीस की करंट अफेयर आपको फ्री मिलेगी। तो आप इस ऑफर का आज फ़ायदा उठा सकते हैं और आज आपके पास समय भी है। तो नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं भाई, साथ के साथ प्रश्न नंबर ग्यारह आपके सामने है, बहुत ही अच्छा प्रश्न हम कह सकते हैं। वामन पुराण के अनुसार हरियाणा के किस स्थान को भगवान हनुमान का जन्म स्थान माना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर माना गया Hssc के द्वारा कैथल है भाई। क्या रहेगा? कैथल। इसे लव कुश नगरी भी कहते हैं, नवग्रह कुंड नगरी भी कहते हैं, रावण नगरी भी कहते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है भाई। ये सारे किसके नाम है भाई? कैथल के नाम है। तो यानी कि डी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। और दोस्तों साथ के साथ मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर माता सरस्वती का एक मंदिर है जो ग्राम सचिव के एग्जाम में पहली बार ये प्रश्न बना है, आगे से फिर से रिपीट हो सकता है। हरियाणा में एकमात्र माता सरस्वती का मंदिर है, वो भी आपका कहाँ पर, एक पौलट ग्राम है जो कि आपका कैथल में है। तो ये भी अच्छे से आपको याद होना चाहिए क्योंकि प्रश्न रिपीट होते हैं भाई बार बार। प्रश्न नंबर बारह ये फिर से रिपीट हुआ है, अच्छा प्रश्न हम कह सकते हैं। राणा निमंत्रण युद्ध चरित्र गुरु गोविंद सिंह किसकी प्रमुख रचनाएं हैं? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, एक आपकी राणा निमंत्रण है, युद्ध चरित्र है और गुरु गोविंद सिंह। तो राइट आंसर रहेगा भाई आपका खुशीराम शर्मा, यानी कि बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है भाई, ठीक है। चलो भाई प्रश्न नंबर तेरह आपके सामने है, हरियाणा के थानेसर में पाई जाने वाली भारी मिट्टी को किस नाम से जानते हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न है और रिपीट होगा बिल्कुल, आगे भी ये प्रश्न पूछा जाएगा। तो उसे हम किस नाम से जानते हैं ये तो हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। पहले कुछ मिट्टियां मैं आपको बता रहा हूं कौन सी मिट्टी कहां पर पाई जाती है। देखो एक प्रश्न आता है लाल मिट्टी, लाल मिट्टी आपकी सिरसा में मिलती है। लाल चेस्टनट मिट्टी पूछ ले तो यमुनानगर रहेगा, ठीक है। और आपसे पीली धूसर मिट्टी के नाम से आ जाए तो कैथल और अंबाला आंसर रहेगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। और आपसे ये पूछ ले भाई सोलर चीका कठोर मिट्टी हरियाणा में कहाँ पर पाई जाती है तो थानेसर रहेगा, दूसरा आपका फतेहाबाद रहेगा और कुरुक्षेत्र रहेगा। लेकिन यहाँ पर उनमें से कोई सा भी ऑप्शन नहीं है और ये जो नया प्रश्न बना है इसका जो राइट आंसर रहेगा डाबर माना गया है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये बिल्कुल इसका सही आंसर है भाई, ठीक है। प्रश्न नंबर चौदह है, हरियाणा में गोबर मिट्टी से बनाई गई कलाकृति को किस नाम से जानते हैं? तो इसे सांझी कहते हैं। क्या कहते हैं? सांझी कहते हैं। बहुत ही अच्छा प्रश्न है भाई, ठीक है। प्रश्न नंबर पंद्रह देखते हैं, हरियाणा के क्षेत्रफल के अनुसार इस जिले में सबसे कम वन है भाई, जो Hssc के द्वारा माना गया है, तो किस जिले में सबसे कम वन है? तो राइट आंसर रहेगा फतेहाबाद। लेकिन कई बार आपको ऑप्शन में फतेहाबाद नहीं मिलेगा, पलवल मिलेगा, तो वो भी आपका सही आंसर रहेगा। लेकिन Hssc पलवल देता नहीं है और लगभग ज़्यादा से ज़्यादा आपका फतेहाबाद पूछता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो बी बिल्कुल इसका सही आंसर है भाई। प्रश्न नंबर सोलह देख लेते हैं, हरियाणा में सबसे अधिक समय तक सेवारत होने वाले गवर्नर कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती भाई, ठीक है ना, बीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती हैं, यानी कि आपको ये ध्यान रखना। और कम समय की अगर हम बात करें तो ओम प्रकाश वर्मा है भाई। कौन थे? ओम प्रकाश वर्मा थे। नेक्स्ट प्रश्न, एक नवंबर उन्नीस सौ नवासी को हरियाणा के किस जिले को करनाल से निकाला गया और 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को फिर से करनाल में मिला दिया गया और 1 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को फिर से अलग जिला बना दिया गया, वह कौन सा जिला है? देखो आप यहाँ पर देख रहे हैं लैंग्वेज काफ़ी लंबी है भाई, घुमाकर पूछा गया है, लेकिन घबराना नहीं है, ऐसे प्रश्न बार बार रिपीट होते हैं और सीधा आंसर आपको क्या लगाना है, पानीपत। क्या लगाएंगे? पानीपत। तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा भाई। डैश नारनौल में एक महल बनाया जो मुगल शासक शाहजहां का दीवान था, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा राय मुकुंद दास, तो यानी कि बी बिल्कुल इसका सही आंसर है भाई, बी बिल्कुल सही आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर उन्नीस देखते हैं, डैश भारत मिनी क्यूबा कहा जाता है क्योंकि इस क्षेत्र से अधिक संख्या में मुक्केबाज आते हैं, तो बिल्कुल अच्छा प्रश्न हम कह सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर माना गया है भिवानी, तो क्या आंसर रहेगा? भिवानी बिल्कुल इसका सही आंसर है। प्रश्न नंबर बीस, डैश प्रसिद्ध वस्तु, जो डैश प्रसिद्ध वस्तु ली कार्बुजिए के द्वारा चंडीगढ़ में बनाई गई एक संरचना है भाई, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, और मैंने आपको एक ही बात बोली है भाई, थानेसर है, यमुनानगर है, चंडीगढ़ है, यहाँ से प्रश्न बार बार बनते हैं और एक ही एग्जाम में ये दूसरा प्रश्न है भाई उसी से संबंधित। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ओपन हेड स्मारक। भाई क्या आंसर माना गया है? ओपन हेड स्मारक। और किसका संबंध है? ली कार्बुजिए का संबंध है। तो ये भी आपको ध्यान रखना। एक सुखना लेक है, उससे भी इसी का संबंध है। मतलब बहुत सारे प्रश्न बनते हैं भाई ली कार्बुजिए से संबंधित, तो आपको ध्यान रखना भाई। इसका जो बी बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। डैश से संबंधित तीसरी सह सत्राविधि ईसा पूर्व हड़प्पाई विभिन्न प्रकार के सजावटी आकृतियां और हस्तकला में बहुत बनाने में कुशल थे। देखो प्रश्न की लैंग्वेज भाई कितनी अच्छी पूछी गई है। और इसका जो राइट आंसर माना गया है बनावली। बनावली आपका कहाँ पर है? फतेहाबाद में। इसकी खोज कब की गई? उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में। किसके द्वारा की गई? आर एस बिष्ट के द्वारा की गई है। यहाँ से एक हल्का मतलब कि टेराकोटा मिला है, यहाँ से शतरंज के आकार की योजनाएं मिली हैं, एक विचित्र आकार की मुद्रा मिली है, तो यहाँ से बहुत सारे वो मिले हैं भाई, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। और ये जो आपका सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है या वैदिक सभ्यता स्थल है, यहाँ से Hssc हर एग्जाम में कोई ना कोई प्रश्न जरूर पूछता है। तो इसका जो राइट आंसर माना गया है ए बिल्कुल सही आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर बाईस, एक दो प्रश्न और है भाई, इस वीडियो में केवल एक ही एग्जाम हम क्लियर करेंगे। मोरनी हरियाणा के पंचकुला जिले में स्थित है, प्रजनन डैश केंद्र के प्रजनन के उद्देश्य निर्मित केंद्र है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा तीतर रहेगा। क्या माना गया है? तीतर बिल्कुल सही है भाई, ठीक है। और दोस्तों ऐसे ही प्रश्न आपको मिलते रहेंगे आपके अपने चैनल पर। जो नए साथी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही है। और ये जो एक शिफ्ट में आपके बाईस प्रश्न पूछे गए थे वो सारे हमने कंप्लीट कर दिए हैं और आगे भी हम कोशिश करेंगे आप सभी के लिए। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। और आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।